तो hello my dear students, my dear friends, once again welcome all of you. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है 11th क्लास की। आज हम सेकंड चैप्टर जो है स्नैपशॉट बुक का वो डिस्कस करने वाले हैं, The_Address. The_Address जो है इस चैप्टर का टाइटल ऐसा क्यों है The_Address, क्योंकि कई एड्रेस ऐसे होते हैं जो याद रखने से हमें कई बार खुशी मिलती है और कई एड्रेस ऐसे होते हैं जो याद रखने से हमें कई बार तकलीफ पहुंचती है या दुख पहुंचता है। तो इसी असमंजस का ये चैप्टर है जिसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। एक डॉटर है जो कि आती है अपनी माँ से मिलने, वहाँ पर वो किसी और को देखती है और अपनी कुछ परिचित चीज़ों को वो मिस करती है, वो याद करने लगती है जो उसके घर में पहले हुआ करती थी, अब नहीं है। और कैसे कुछ चीज़ों से हमारी बचपन की यादें और भावनाएं जुड़ी हुई होती हैं, कैसे हमें उन चीज़ों को छोड़ देना होता है। कई बार कुछ ऐसी चीज़ें जिनसे हमारी भावनाएं या यादें जुड़ी हुई हैं उन्हें रखना हमें अच्छा लगता है, तो कई बार कुछ ऐसी यादें या भावनाएं भी होती हैं कि उन चीज़ों से जुड़ी होने के कारण ऐसा लगता है कि ये ना हो तो ही ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, तो इसी कश्मकश से संबंधित ये एक चैप्टर है कि कैसे हमारी लेखिका जो है वो अपने घर आती है और भिन्न स्थितियों को देखती है, क्योंकि वो एक युद्ध के दौरान अपने घर आती है, तो किस तरीके से परिस्थितियां उसके आसपास बदल जाती हैं, इसी बारे में ये चैप्टर है। सो लेट्स डिस्कस इट. ठीक है, चलिए इस चैप्टर को डिस्कस करते हैं। तो चैप्टर सेकंड है हमारा The_Address, एक पता। Do you still know me, I asked. क्या मैंने पूछा, क्या तुम अभी भी मुझे जानती हो? The woman looked at me searchingly, और उसने मुझे ऐसे पहचानने की कोशिश करते हुए ऊपर से नीचे तक देखा कि भाई कौन है कौन नहीं है, शायद वो मुझे जान नहीं पाई। तो उस औरत ने मेरी तरफ देखा सर्चिंगली, जवाब ढूंढने वाले तरीके से। She had open the door a chick, उसने थोड़ा सा दरवाजा खोला। I came closer and stood on the step, मैं उसके थोड़े करीब गई ताकि वो मुझे अच्छे से देख सके, और मैं स्टेप पर यानी जिस सीढ़ी पर मैं खड़ी थी मैं वहीं खड़ी रही, यानी अभी भी मैं दरवाजे के बाहर ही हूँ और वो दरवाजे के अंदर है, यानी कि वो हल्का सा दरवाज़ा खोल करके और मुझे देख रही है कि कौन है कौन नहीं है, पूछ रही है कि क्या तुम अभी भी मुझे जानती हो या नहीं जानती। और वह वहीं सीढ़ी पर खड़ी रही, उसने उसे अंदर आने के लिए आमंत्रित भी नहीं किया। No I don't know you, और उस औरत ने पलट करके क्या जवाब दिया, नहीं मैं तुम्हें नहीं जानती। I am Mrs S daughter, मैं मिसेस एस की डॉटर हूं, वह अपना परिचय देते हुए कहती है। She held her hand on the door, उसने अपने हाथ को अभी भी दरवाजे पर लगाए रखा।
As though she wanted to prevent it opening any further, जैसे कि वो उस दरवाजे को रोकने की कोशिश कर रही हो कि दरवाजा और ज्यादा ना खुल जाए। ठीक है, अब और ज्यादा ना खुल जाए उसके बहुत सारे कारण हैं जो चैप्टर में आगे समझ में आएंगे। लेकिन जब मैंने अपना परिचय दे भी दिया कि मैं मिसेस एस की डॉटर हूं, तब भी उसने दरवाजे को ऐसे ही पकड़े रखा कि वो और ज्यादा नहीं खुलना चाहिए। She wanted to prevent it opening, वो उसे खुलने से रोकना चाहती थी, एनी फर्दर और आगे खुलने से। Her face gave absolutely no sign of recognition, उसके चेहरे ने कोई भी ऐसा चिन्ह नहीं दिखाई दिया कि वो मुझे पहचान पा रही हो। She kept staring at me in silence, वो बस शांति से बिल्कुल चुपचाप मेरी ओर घूरती रही या मुझे बस ध्यान लगा करके एकटक देखती रही। Perhaps I was mistaken, और जिस तरीके से वो मुझे देख रही थी, परिचय देने के बाद भी नहीं पहचान रही थी, मुझे लगा कि शायद मुझसे कोई गलती हो गई है। I thought perhaps it isn't her, शायद ये वो नहीं हो जो मैं समझ रही हूं। I had seen her only once, मैंने उसे अपने इतने लंबे जीवन समय में, जीवन काल में केवल एक बार देखा है। फ्लीटिंगली एंड, और कितनी देर के लिए देखा है, एक क्षण के लिए, एक क्षण मात्र के लिए मैंने उसे देखा है। And that was years ago, और वो भी कई सालों पहले। It was most probable that I had rung the wrong bell, और ये सबसे ज्यादा संभावित है, यानी ये होने की सर्वाधिक संभावना है कि मैंने शायद किसी गलत घर की घंटी बजा दी है। और अब यहां पर क्या हो रहा है, थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बता देता हूं क्योंकि अब कंफ्यूजिंग हो रहा होगा, है ना। तो यहां पर एक लड़की है जो वॉर पर गई थी, वो वापस आती है। वापस आने के बाद में उसे एक एड्रेस बताया जाता है उसकी माँ के द्वारा कि बेटा ये एड्रेस हमेशा याद रखना और कभी भी अगर तुम आती हो तो तुम इस एड्रेस पे आके मुझे मिलना। अगर तुम आती हो, मैंने ऐसा क्यों कहा, क्योंकि जंग में जो लोग जाते हैं ना उनका भरोसा नहीं रहता। जो वॉर पे जाने वाले होते हैं उनका कोई एश्योरेंस नहीं होता वापस आएंगे या नहीं आएंगे। तो उसकी माँ के द्वारा जो एड्रेस उसे बताया गया था वो वहां पहुंचती है। वहां पहुंचने के बाद बेल बजाती है और अंदर से खुलने पर जब कोई आता है, गेट खुलने पर जब वहां से कोई आता है तो उसे अपना पूरा परिचय देने की कोशिश करती है कि ये मैं हूं, ये मेरा परिचय है, मैं मिसेस एस की डॉटर हूं, क्या आप मुझे पहचानती हैं, क्या आप मुझे जानती हैं। लेकिन वो बिल्कुल ऐसा बिहेव करती है जैसे वो उसे नहीं जानती, वो उससे बिल्कुल भी परिचित नहीं है। तो यहां पर यही चीज हो रही है और यहां पर फिर ऑथर को एक रियलाइजेशन हो रहा है, उसे मन ही मन लग रहा है शायद मैंने ही किसी गलत घर की घंटी बजा दी है, मेरी मॉम ने जो एड्रेस बताया था शायद वो ये है नहीं है। अब वो खुद पे डाउट करने लगती है। ठीक है, नेक्स्ट आता है the woman let go Of the door and step to aside. औरत ने उस डोर को जाने दिया और साइड में उसने अपना थोड़ा साइड में खसक गई, स्टेप टू साइड, साइड में आई। She was wearing my mother's green knitted cardigan. She was wearing my mother's green knitted cardigan. और उसने मेरी माँ का ग्रीन कलर का, जिस पर बुनकरी की गई थी, जो बुना हुआ था अलग-अलग तरीके से, वो कार्डिगन पहन रखा था। यानी कि ऊपर की तरफ जो स्वेटर लेडीज के द्वारा पहना जाता है जिसमें आगे की तरफ बटन्स होते हैं। द वुडन बटन्स, और उसके जो लकड़ी के बटन थे, वर रेदर पेल फ्रॉम वॉशिंग, और बार-बार धोए जाने की वजह से उनका रंग फीका पड़ गया था। She she saw that I was looking at the cardigan. उसने ये देख लिया कि मैं उस कार्डिगन की ओर देख रही हूँ और मैंने उस कार्डिगन को पहचान लिया है। And half hid herself again behind the door, और जो डोर उसने पहले खुलने दिया था उसे वापस पकड़ के और अपने आप को आधा उस दरवाजे के पीछे छिपा लिया। उस दरवाजे के पीछे आधी छिप गई ताकि उसके कपड़े, उसके कार्डिगन जो है मैं देख ना पाऊं, क्योंकि मैं उसे पहचान सकती हूँ, वो मेरी माँ का है। Behind the door. But I knew, लेकिन मैं जानती थी, now that I was right, कि मैं सही थी। इससे जस्ट पिछली फ्रेम पे क्या देखते हैं, that I had rung the wrong bell. जिस तरीके से वो बिहेव कर रही थी, जिस तरीके से उसका व्यवहार था, मुझे ऐसा लगा शायद मैंने गलत घर की घंटी बजा दी है। लेकिन उसके बाद में उसका ग्रीन कलर का कार्डिगन देख करके, जो कि पहले मेरी माँ का हुआ करता था, उसे देख करके पूरा अश्योरेंस हो गया। आई न्यू नाउ, अब मैं जानती हूँ दैट आई वॉज राइट, कि मैं सही थी, मैं सही घर की घंटी बजा रही थी। ठीक है गाइस, आगे देखते हैं। Well you knew my mother, खैर तुम मेरी माँ को जानती हो, उसने पूछा। I asked, मैंने पूछा। Have you came back, have you come back, said the women. I thought that no one had come back. उसने क्या कहा, क्या तुम वापस लौट आई हो? अब वो उसे पहचान गई है कि ये कौन है कौन नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो कार्डिगन के हिसाब से उसे एक अंदाजा मिल गया। हैव यू कम बैक, क्या तुम वापस आ गई हो? यहाँ पर जो लेडी है घर में वो उस शोल्डर से, यानी कि जो डॉटर है उससे पूछ रही है क्या तुम वापस आ गई हो। और ये कहते हुए उसने आगे एक और बात जोड़ी कि मुझे लगा था या मैं सोचती थी कि कोई वापस नहीं लौटता। यानी कि जब वॉर पर इंसान जाता है और वॉर जब भीषण चल रही हो तो कोई लौटकर वापस नहीं आता, लेकिन क्या तुम वापस आ गई हो, ऐसा उसने पूछा। ओनली मी, तो इस पे जो डॉटर है उसने पलट के जवाब दिया केवल मैं ही वापस आई हूँ, और कोई नहीं आया है, केवल मैं ही वापस आई हूँ। The a door open and closed in the passage, एक दरवाजा खुला और बंद हो गया उस गलियारे में, बिहाइंड हर, उसके पीछे। अ मस्टी यानी कि फफूंदीदार या सीलन भरा या गंदा सा। स्मेल इमर्ज्ड, और जैसे ही दरवाज़ा खुला और बंद हुआ, यानी कि वो दरवाजे के बाहर आकर के उसने दरवाज़ा पीछे से अपने कमरे का बंद कर दिया, तो स्मेल जो है उसके दरवाजे से गंदी सी बदबूदार स्मेल उसमें से आई। I regret I can not do anything for you. और बाहर निकल के दरवाज़ा पीछे से बंद करके वो लेडी क्या कहती है, मुझे इस बात का अफसोस है या मुझे इस बात का बहुत पछतावा है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं कर सकती। I can not do anything for you, तुम्हारे लिए कुछ भी कर पाना मेरे लिए संभव नहीं है। I have come here specially on the train, I wanted to talk to you for a moment. और उसके बाद में डॉटर वापस पलट के कहती है कि मैं विशेष रूप से इतनी दूर से ट्रेन में बैठ करके केवल स्पेशली आपसे मिलने के लिए आई हूं, मुझे बस एक क्षण के लिए आपसे बात करनी है। It is not convenient, और ये सुविधाजनक नहीं है। उस लेडी ने कहा कि ये यहाँ पर पॉसिबल नहीं है हमारा बात कर पाना, हम यहाँ पर बात नहीं कर सकते। फॉर मी, मेरे लिए कन्वीनियंट नहीं है। नाउ, इस समय, सेड द वुमन, वुमन ने कहा, I can not see you, मैं आपको, I can not see you another time, मैं आपको देख नहीं सकती फिर कभी, यानी अनदर टाइम किसी और टाइम। तो उसने कहा कि भाई आप तो मेरे से भी बात नहीं कर सकते, लेकिन मुझे तो भी ट्रेन पकड़ के वापस जाना है अपने वॉर फ्रंट पे, तो मेरे लिए ये पॉसिबल नहीं है कि मैं फिर से आकर के या किसी और समय पर आकर के आपसे मिलूं। She nodded, उसने सर हिलाया, and consciously close the door as though no one inside the house should be disturb. उसने हाँ में समझ के, इस बात को समझ के कि हाँ ठीक है तुम बाद में नहीं आ सकती मिलने, उसने सर हिलाया और ध्यानपूर्वक बहुत ही सावधानी से उसने उस दरवाजे को बंद कर दिया, जैसे कि वो ये नहीं चाहती थी no one inside the house should be disturb, कि घर में और जो लोग हैं उनमें से कोई भी व्यक्ति डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, परेशान नहीं होना चाहिए। ऐसा सोचते हुए उसने धीरे से पीछे दरवाजा बंद कर दिया। I stood where I was on the step, और मैं वहीं खड़ी थी जहां पर मैं पहले खड़ी थी, उसी सीढ़ी पर। The curtain in front of the big window moved, और मेरे सामने की तरफ जो खिड़की थी, बाहर की ओर खुलने वाली जो खिड़की थी, उस पर जो पर्दा था उसे हिलाया गया। Someone stared at me and would then have asked what I wanted. कोई मेरी ओर घूर घूर के देख रहा था और उसके बाद में उन्होंने मुझसे पूछा कि मैं क्या चाहती थी, क्यों आई हो भाई, क्या चाहती हो, क्या चाहिए तुम्हें, क्यों आई हो यहाँ हमें डिस्टर्ब करने, हमें परेशान करने या हमें बॉदर करने के लिए तुम यहाँ क्यों आई हो, ऐसा उसने पूछा। तो पलट करके इस सोल्जर ने, डॉटर ने, I सेड यानी मैंने कहा, ओ नथिंग, अरे कुछ नहीं चाहती। The woman would have said, उस औरत ने ऐसा कहा होगा। It was nothing, ऐसा कुछ भी नहीं था कि मुझे आपसे कुछ चाहिए। I looked at the name plate again, और मैंने उस नेम प्लेट की ओर फिर से देखा। डॉर्लिंग it said, और उस पर क्या लिखा हुआ था? डॉर्लिंग लिखा हुआ था। इन ब्लैक लेटर्स, काले काले अक्षरों के अंदर। ऑन व्हाइट एनिमल, यानी कि सफेद रंग का पीछे का बैकग्राउंड था और उस पर ब्लैक कलर में लिखा हुआ था, ब्लैक लेटर्स में लिखा हुआ था डॉर्लिंग। एंड ऑन द जैम्प, यानी कि दरवाजे का पिछला जो ऊपरी भाग होता है अ बिट हायर, जो कि सामान्य से थोड़ा ऊंचा था, द नंबर, यानी कि दरवाजे के ऊपर की ओर जो है वो नंबर लिखा हुआ था। आपने देखा होगा ना कि दरवाजे का जो ऊपर वाला छोर होता है उसके ऊपर गोल सा बना हुआ होता है और उस पर जो हाउस नंबर्स होते हैं वो लिखे हुए होते हैं या रूम नंबर्स लिखे हुए होते हैं पुराने जमाने वाली स्टाइल में। नंबर 46, और नंबर क्या था उसका हाउस का? 46। As I walk slowly back to the station, वहां पर बात करने के बाद जैसे मैं धीरे धीरे वापस अपने रेलवे स्टेशन की ओर जा रही थी, I thought about my mother, तो अब वही पुराने विचार अपनी माँ से संबंधित वही विचार उसके दिमाग में आने लगे। Who had given me the address years ago, जिसने मुझे वो पता दिया था, जिसने मुझे वो एड्रेस दिया था कई साल पहले। It had been in the first half of the war, और ये उस समय की बात है जब युद्ध का पहला चरण चल रहा था, यानी कि प्रथम अर्ध भाग जिस समय पर चल रहा था उस समय की बात है जब मेरी माँ ने कई साल पहले मुझे ये एड्रेस या पता दिया था। इस बारे में मैं सोच रही थी जैसे जैसे मैं चलते हुए धीरे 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 स्टेशन की ओर जा रही थी। I was home for a few days, मैं घर पर थी अपने कुछ दिनों के लिए। And it struck me immediately that something or other about the rooms had changed. और I stuck, मैं वहां फंसी हुई थी, वहां पर कुछ समय के लिए फंस गई थी मैं घर पे ही। इमीडिएटली उसी समय that something और अदर, कुछ या अन्य, about the rooms had changed, और मुझे उसी समय अचानक से ध्यान आया कि कुछ चीजें या कुछ दूसरी चीजें जो मेरे कमरे में हुआ करती थी वो अब बदल गई हैं, वो वैसी नहीं है जैसी मैं छोड़ करके गई थी। यानी कि ये अपने मन में विचार कर रही है, कल्पना कर रही है कि जब लास्ट टाइम भी अपनी मॉम के साथ थी तो उस समय में किस तरीके से चीजें वहां पर बदली, had changed. I missed various things, और मैं बहुत सारी चीजों को वहां से गुम पा सकती थी। वेरियस यानी अनेकों चीजें वहां से मिस थी। My mother was surprise I should have noticed so quickly, और मेरी माँ ये देख करके बहुत आश्चर्यचकित हो गई कि मैंने चीजों को बहुत जल्दी नोटिस कर लिया था, सो क्विकली मैंने चीजों को नोटिस कर लिया था। Then she told me about Mrs Darling, तब उन्होंने मुझे मिसेस डॉर्लिंग के बारे में बताया था। I had never heard of her but Apparently she was an old acquaintance of my mother. मैंने उनके बारे में कभी नहीं सुना था, लेकिन स्पष्ट रूप से उस समय मुझे पता चला कि वो मेरी माँ की एक पुरानी परिचित या पुरानी साथी थी। Whom she had not seen for years, जिनको उन्होंने कई सालों से नहीं देखा था, यानी कि कई सालों से वो अपनी पुरानी साथी से या अपनी पुरानी परिचित से नहीं मिली थी, जो मिसेस डॉर्लिंग थी। तो यहाँ पर हमें ये समझ में आता है कि पहले का सीन जो है वो बताया जा रहा है कि किस तरीके से घटनाक्रम हुआ और अभी ये धीरे-धीरे वापस स्टेशन की ओर जा रही हैं और किस बारे में है ये चैप्टर वो अब धीरे-धीरे हमारे सामने आएगा। घर में आती है, अपना घर देखती है और ऐसा लगता है यार ये घर में बहुत सारी चीज़ें गायब है यार, घर काफ़ी बदला हुआ लग रहा है। यहाँ पर एक बड़ी सी लाइट हुआ करती थी, वो लाइट तो है ही नहीं। यहाँ पर एक, अ, चांदी के बर्तन और चम्मच वगैरह पड़े रहते थे, वो तो है ही नहीं। यहाँ पर सजाने के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ हुआ करती थी, वो तो है ही नहीं, गुलदस्ता। या टेबल पे बिछाने के लिए एक बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा क्लोथ हुआ करता था, वो तो है ही नहीं। तो उसकी माँ ने देखा कि बहुत जल्दी तुमने ये सारी चीज़ें कैसे देख ली, नोटिस कर ली कि चीज़ें गायब है। तब उन्होंने बताया कि मिसेस डॉगलिंग के बारे में, जो कि मेरी माँ की पुरानी साथी हैं। She had suddenly turned up and renewed their contact. Since then she had come regularly. उनका अचानक से वापस से साथ बन गया था, जिससे वो काफी लंबे समय से नहीं बन मिली थी। यानी कि हमारी ऑथर की माँ अपनी फ्रेंड के लिए कह रही है कि मैं काफी लंबे समय से नहीं मिली थी, लेकिन अचानक से turned up and renewed their contact, और उनका जो समझौता था, उनका जो संबंध था, आपस में परिचय था, वो वापस से रिन्यू हो गया। Since then she had come regularly, और तब से वो निरंतर हमारे घर पर आती रहती थी। Every time she leaves here she takes something home, और हर बार जब भी वो यहाँ से जाती हैं तब वो कुछ ना कुछ अपने साथ हमारे घर का सामान उठाकर अपने घर ले जाती हैं। सेड माय मदर, मेरी माँ ने मुझे बताया कि भाई ये जब भी आती है अब कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ सामान हमारे घर से उठा उठाकर अपने घर ले जाती है। She took all the table silver in one go, यानी कि टेबल पर जितना भी सिल्वर का आइटम पड़ा था वो पहली बारी में आई और उठाकर ले गई। And then the antique plates, और उसके बाद एंटीक यानी दुर्लभ जो अपने आप में अद्वितीय होती हैं, ऐसी प्लेट्स जो थी वो भी ले गई। दैट हंग देयर, जो कि वहाँ दीवार पर टंगी हुई थी, वो वो प्लेट्स भी ले गई, है ना। She had trouble lugging those large vases and I am worried she got a crick in her back from the crockery. और उसे बड़े-बड़े जो हमारे फूलदान थे, जो लार्ज वासेस थे, वास यानी कि, अ, फ्लावर वासेस कहा जाता है, जिनमें इस तरह के फूलदान होते हैं ना बड़े-बड़े, तो लार्ज वासेस जो है उसे ले जाने में उसे बहुत परेशानी हुई थी। एंड आई वरिड, और मुझे बहुत चिंता है कि जब वो क्रॉकरी लेके जा रही थी तब उसे उसकी पीठ में मोच भी आ गई थी, यानी कि चांदी के जितने बर्तन थे ले गई, एंटिक प्लेट्स ले गई, फूलदान बड़े बड़े थे वो ले गई, बड़ी समस्या से लेके गई भाई, बहुत आसानी से नहीं ले जा पाई, बहुत दिक्कत से लेके गई। और साथ ही साथ जब वो बचे हुए बर्तन इत्यादि जो थे वो लेकर के, क्रॉकरी लेकर के गई, तब उसे कमर में मोच भी आ गई थी। My mother shook her head pityingly, यानी दया दिखाने वाले भाव से मेरी माँ ने सर हिलाया कि कितनी परेशानी से वो सारी चीजें लेके गई। I would never have dared ask her, और मैंने कभी भी उससे ये पूछने का साहस नहीं किया कि वो सारा सामान उठाकर क्यों ले जा रही है। She suggested it to me herself, क्योंकि उसने खुद ने ही मुझे ये राय दी थी। She even insisted, उसने बल्कि जिद पकड़ ली थी कि भाई तुम अगर सारे सामान के साथ यहाँ पकड़ी गई तो तुम्हें बहुत दिक्कत हो जाएगी वॉर के दौरान, इसलिए थोड़ा-थोड़ा सामान मुझे ले जाने दो ताकि अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो भी जाती है, थोड़े समय के लिए अगर तुम जेल चली भी जाती हो तो वापस आने के बाद तुम्हें सारी चीज़ें मिल जाए, या थोड़े समय के लिए अगर कोई ट्रबल हो जाती है तो सारा सामान तुम्हें वापस आने पर मेरे घर में मिल जाएगा। इसलिए इंसिस्ट करके जोर जबरदस्ती से भी वो उस सामान को वहां से ले गई। Wanted to save all my nice things, she wanted to save, यानी कि वो मेरी सारी अच्छी चीजों को बचाना चाहती थी, संग्रहित करना चाहती थी। If we have to leave here, अगर हमें यहां से जाना हो, we shall lose everything she says, अगर तुम्हें यहां से जाना पड़ा तो जो कुछ तुम्हारे पास है तुम सब कुछ खो दोगी। अगर तुम नहीं खोना चाहती तो इस सामान को धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा मैं अपने घर पे ले जाती हूं जहां ये सुरक्षित रहेगा। Have you agreed with her that she should keep everything? I asked. मैंने पूछा क्या आपने उसे सहमति जता दी थी, क्या आपने उसे अग्री कर लिया था कि हाँ ठीक है भाई ये सारी चीजें तुम अपने पास रख लेना। एज if that's necessary, हाँ बिल्कुल वैसे ही जैसा कि मुझे लगा अगर ये आवश्यक हो तो। माय मदर क्राइड, मेरी माँ ने रोते हुए या चीखते हुए चिल्लाते हुए कहा, it would simply be an insult to talk like that, इसे मैं सामान्य तौर से एक अपमान मानती हूं जिस तरह से तुम मुझसे बात कर रही हो। And think about the risk she is running, उस जोखिम के बारे में सोचो जो जोखिम वो यहां से सामान ले जाकर उठा रही, उठाकर ले जाकर उठा रही थी, यानी कि जो जोखिम वो उठा रही थी सामान ले जा करके, उसके बारे में तो सोचो कि कितना जोखिम उठाया उसने कि सारा सामान उसके घर पे सुरक्षित रहे। कल को मान लो मुझे एकदम से यहाँ से निकलना पड़ता तो ये सारा सामान तो जब्त हो जाता, हमें कुछ भी वापस नहीं मिलता। तो अगर तुम मुझसे इस तरह का सवाल पूछ रही हो कि क्या आपने अग्री कर दिया कि हाँ सब ले जा, तो ये कह करके तुम मेरा अपमान कर रही हो। Think about the risk she is running, उस जोखिम के बारे में सोचो जिससे वो गुजर रही थी। Each time she goes out of our door, जब भी वो हमारे घर के दरवाजे से बाहर जाती थी, with a full of suitcase और बैग, जहां एक बड़ा सा सूटकेस या बड़ा सा बैग भर के सामानों का वो ले जाती थी। ठीक है गाइस, My mother seemed to notice that I was not entirely convinced. और ऐसा लग रहा था कि मेरी माँ समझ गई है, उनको समझ में आ गया है कि उनकी इन सारी बातों से मैं पूरी तरीके से कन्विंस नहीं हो पा रही हूँ या मैं इन चीज़ों से कन्विंस नहीं हूँ, सहमत नहीं हूँ, संतुष्ट नहीं हूँ उनके जवाबों से। She looked at me reprovingly, उन्होंने डांटने वाले अंदाज में, धिक्कारते हुए अंदाज में मेरी तरफ देखा। And after that we spoke no more about it, और उसके बाद हमने कभी उन चीज़ों के बारे में बात नहीं की, कभी भी उन चीज़ों के बारे में हमने डिस्कस नहीं किया जो भी मिसेस डॉगलिंग ले जा चुकी थी। मीनवाइल, इसी दौरान I had arrived at the station without having paid much attention to things on the way. और इसी दौरान मैं बिना कोई ज़्यादा ध्यान दिए इन सारी चीज़ों पर मैं अपने रेलवे स्टेशन पर पहुंच चुकी थी। मीनवाइल, इसी दौरान I had arrived, मैं पहुंच चुकी थी at the station, railway station पे, without having paid much attention, बिना ज़्यादा ध्यान दिए, to things on the way, जो रास्ते में जो चीज़ें थी ना कि इधर एक दुकान खुली हुई है, इधर कोई ठेला लगा हुआ है, इधर कहीं बच्चे खेल रहे हैं, जो भी, मतलब आसपास के माहौल पर मेरा बिल्कुल भी ध्यान नहीं था, क्योंकि मेरे दिमाग में मेरी और मेरे माँ के बीच में जो भी चर्चा हुई थी उस विषय में चीज़ें चल रही थी। I was walking in familiar places again for the first time, मैं वापस उन्हीं परिचित जगहों से वापस निकल रही थी फिर से, first time since the war, पहली बार जब से वॉर शुरू हुआ था। But I did not want to go further that than was necessary, लेकिन मैं ज़्यादा आगे इन चीज़ों के बारे में वैचारिक तौर पर नहीं जाना चाहती थी जितना कि ज़रूरी था। I did not want to upset myself with the sight of the streets and houses full of memories from a precious time, यानी कि मैं अपने आप को, जैसा मैंने भी यहाँ पे कहा कि मैं चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही थी वैचारिक तौर पे। इस घर से लेफ्ट मुड़ना है, वहाँ से राइट मुड़ना है, वहाँ से लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करते हुए मुझे स्टेशन पहुँचना है, इतनी सी बात है। तो उस घर से लेफ्ट मुड़ना है, बस इतना ही सोचना है, इससे ज़्यादा नहीं सोचना। ये घर कितना खूबसूरत हुआ करता था, यहाँ मेरी फ्रेंड रहती थी, मैं उससे मिलने आती थी, कितना अच्छा खुशनुमा समय था बचपन का, है ना। जितनी आवश्यकता है मैं उतना ही सोच रही हूँ, मैं उससे ज़्यादा नहीं सोच रही किसी भी सड़क के बारे में, किसी भी घर के बारे में। क्या कह रही है यहाँ पे, I did not want to upset myself, मैं अपने आप को अपसेट नहीं करना चाहती थी, दुखी नहीं करना चाहती थी, with the sight of the street, सड़क के जो दृश्य थे उन्हें देख करके, and houses full of memories, और उन घरों को देख करके जिनके बारे में कई यादें मेरे दिमाग में भरी पड़ी थी, फ्रॉम अ प्रेशियस टाइम, एक मूल्यवान और एक बहुत ही खुशनुमा समय से संबंधित यादें। तो उन यादों से संबंधित कोई भी मैं अपने दिमाग में बात नहीं आने दे रही थी, उन सब चीज़ों के बारे में उतना ही देख रही थी, उतना ही समझ रही थी जितना कि आवश्यकता थी, उससे ज़्यादा नहीं। In the train back I saw Mrs Dowling in front of me again as I had the first time I met her. और जब मैं ट्रेन में वापस थी तब मैंने मिसेस डॉगलिंग को देखा अपने सामने एक बार फिर से, जैसा कि मैंने पहली बार में देखा था। आई मेट हर, जब मैं उनसे मिली थी। It was the morning after the day my mother had told me about her. ये उस दिन का समय था, ये वो सुबह थी जब मेरी माँ ने मुझे उनके बारे में बताया उसके अगले दिन की सुबह, है ना। जैसे आज शाम को मेरी और मेरी माँ की बात हो रही है कि मिसेस डॉगलिंग है, ऐसे ऐसे आती है, सामान लेके चल जाती है। अगले दिन सुबह जैसा मैंने उन्हें देखा था, आज भी मैं अपने सामने उन्हें वैसे ही देख रही थी। I had got up late and coming downstairs I saw my mother about to see someone out, a woman with a broad back. और उसके बारे में I had got up late, मैं सुबह लेट उठी थी, एंड कमिंग डाउन स्टेयर, और सीढ़ियाँ उतर के आ रही थी। आई सॉ माई मदर, मैंने अपनी माँ को देखा, about to see someone out, जो किसी को बाहर की ओर देख रही थी। अ वुमन, एक ऐसी औरत को, विथ अ ब्रॉड बैक, जिसकी बड़ी सी मतलब बैक वाला हिस्सा, पीठ जो है चौड़ी सी पीठ उसकी है। देयर्स माय डॉटर, और उन्होंने मेरा परिचय कराया मिसेस डॉगलिंग से कि ये मेरी बेटी है। सेड माय मदर, मेरी माँ ने कहा। शी बिनॉक्ड टू मी, उन्होंने इशारे से मुझे बुलाया कि इधर आओ, डॉगलिंग आंटी है, इनसे मिलो, इनसे परिचय करो, हाय हेलो करो, कल को अपना सारा कीमती सामान वहीं पड़ा है, अगर कभी लाने की ज़रूरत पड़ जाए तो कम से कम रामा श्यामा तो कर लो आपस में एक दूसरे से। तो ये अब वापस से अपनी पुरानी यादों में जा रही हैं कि अब जब रेलवे स्टेशन पे मैंने उन्हें देखा तो मुझे वही पुरानी यादें वापस आ गई जब मैंने पहली बार उन्हें देखा था। और मेरा पहली बार उनको देखना कब था? जब मेरी और मेरी माँ के बीच में इनके बारे में बात चल रही थी। उसके अगले दिन सुबह जब ये आई, मैं थोड़े लेट उठी थी और मैं सीढ़ी से नीचे उतर के आ रही थी, तो मेरी माँ ने मुझे इशारे से बुलाते हुए कहा, परिचय कराते हुए कहा कि ये मेरी बेटी है, और आंटी से परिचय करने के लिए मुझे भी इशारे से अपने पास बुलाया। तो बिनॉक्ड के लिए ऐसा कहा गया है। The woman nodded and picked up the suitcase. उस औरत ने हाँ में सर हिलाया और अपना सूटकेस उठाया। अंडर द कॉट्रैक, और कॉट्रेक जो है उसके अंदर जो रखा हुआ था। She wore a brown hat, उसने एक ब्राउन कलर की हैट पहन रखी थी, एंड अ शेप, शेपलेस हैट, और सॉरी ब्राउन कोट पहन रखा था, एंड अ शेपलेस हैट, और उसने ब्राउन कलर का एक कोट पहन रखा था बड़ा सा, और एक ऐसी हैट पहन रखी थी जिसका शेप अच्छा नहीं था या सही नहीं था। Does she live far away, तो उन्होंने मेरे लिए पूछा क्या ये दूर रहती है। आई आस्क्ड, सॉरी मैंने पूछा, मैंने पूछा कि क्या मिसेस डॉगलिंग जो है वो दूर रहती हैं। Seeing at difficulty she had going out of the house, उन्हें घर से बाहर निकलने में जो तकलीफ हो रही थी, विद द हैवी केस, उनके हाथ में भारी सा सूटकेस था, उसे लेके वो बाहर जा रही थी, उसे ले जाते हुए जब वो बहुत असहज या बहुत मुश्किल में दिखाई दे रही थी, कठिनाई से उसे ले जा पा रही थी, तो मैंने पूछा क्या ये यहाँ से दूर रहती हैं।
आंसर मुझे क्या मिला? In Marconi Street, Marconi Street में रहती है, सेड माय मदर, मेरी माँ ने कहा, नंबर 46, हाउस नंबर 46 में। रिमेंबर that, इस बात को याद रखना, ठीक है। तो रिमेंबर that, यहाँ पर उसकी मॉम कहती है कि याद रखना कि मैक्रोनी स्ट्रीट पर ये रहती हैं और ये जो है नंबर 46 हाउस नंबर, या आप ये कह सकते हैं कि रूम नंबर 46 जो है वहाँ पर ये रहती है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि वो नीचे आई, परिचय हुआ, उसके बाद में कोटरैक और कुछ सामान जो है वो लेकर के जा रही हैं और जैसे ही उन्हें ले जाते हुए मैंने देखा कि उन्हें बहुत परेशानी से वो, क्योंकि बहुत ज़्यादा सामान लेके जा रही हैं, तो मैंने पूछा कि क्या ये दूर रहती हैं, तो मेरी मॉम ने मुझे बताया कि मैक्रोनी स्ट्रीट पे रहती हैं, नंबर 46 के अंदर, इस बात को याद रखना। I had remembered it, मैंने इसे याद रखा, but I had waited a long time to go there, लेकिन मैंने बहुत लंबे समय तक प्रतीक्षा की या इंतजार किया वहां जाने के लिए। इनिशियली आफ्टर द लिबरेशन, आज़ादी के तुरंत बाद, I was absolutely not interested in all that stored stuff, मैं बिल्कुल भी, मेरी कोई रुचि नहीं थी, मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं था उन सारी इकट्ठी की हुई चीज़ों में, जो भी आ, आंटी जो है अपने घर ले गई थी धीरे धीरे करके, उन चीज़ों में मेरी कोई रुचि नहीं थी, मेरा कोई ध्यान उनकी तरफ नहीं था। And naturally naturally I was also rather afraid of it, और स्वाभाविक तौर पर मैं उनके बारे में चिंतित भी थी। Afraid of being comforted with things that had belonged to a connection that no longer existed, यानी कि उन चीज़ों से जुड़ा हुआ कुछ ऐसी यादें जो पहले तो बहुत आराम देने वाली थी, बहुत खुशी देने वाली थी, लेकिन अब उन चीज़ों से जुड़ी कुछ ऐसी यादें थी जो मुझे आराम नहीं पहुंचा सकती थी, सुकून नहीं पहुंचा सकती थी, बल्कि हर्ट कर सकती थी। तो उसके लिए क्या कह रही है ये, अफ्रेड, मैं डरी हुई थी, ऑफ बीइंग कंफर्टेड, कि कन्फ्रंटेड, कि मैं उन चीज़ों का सामना कैसे करूंगी, विद थिंग्स, उन चीज़ों का, that had belonged to a connection, जो कि संबंध रखती है एक कनेक्शन से, दैट नो लॉन्गर एग्जिस्टेड, जो कि अब शेष नहीं रहा है, अब बाकी नहीं बचा है, यानी कि वो संबंध जो अब समाप्त हो चुका है। Which were hidden away in cupboards, वो संबंध, वो चीजें जो कि छुपे हुए हैं उन कबर्ड्स के अंदर, उन अलमारियों के अंदर, एंड बॉक्सेस, और उन बक्सों में, एंड वेटिंग इन वेन, और बहुत ही तड़प या पीड़ा के साथ इंतजार कर रहे हैं, until they were put back in their place again, कि कब उन्हें वापस उनके सही स्थान पर रखा जाएगा, यानी कि कब सामान जो है जो आंटी जी ले गई हैं वो वापस मैं अपने घर ला करके जो सामान जहां पहले रखा हुआ था वहां रख सकूं। तो वो सामान जो है वो भी अलमारियों में और बक्सों में पड़ा पड़ा इंतजार कर रहा है कि कब कोई आएगा, हमें यहां से लेके जाएगा और हमें वापस अपनी ओरिजिनल जगह पर लगा देगा।
Which had endured all those years because they were things, जो कि उन वस्तुओं ने, उन प्लेट्स ने, उन वासेस ने, या आप कह सकते हैं उन कटलरी ने, सबने इंतज़ार किया है, सहन किया है इतने सालों तक। और क्यों इंतज़ार किया है? क्योंकि वो खुद कुछ नहीं कर सकते, because they were things, क्योंकि वे केवल चीज़ें हैं, वे केवल वस्तुएं हैं, मनुष्य नहीं है, इंसान नहीं है कि फिर से अपनी सहजता वाली जगह पर जा सकें। ये केवल थिंग्स हैं, ये केवल वस्तुएं हैं, इन्हें बहुत लंबा इंतज़ार इसके लिए करना पड़ा और इन्हें ये सारी चीज़ें इतने सालों तक सहनी पड़ी कि ये बैठ के इंतज़ार करें कि कभी तो कोई आएगा हमें वापस अपनी ओरिजिनल जगह पर ले जाने के लिए, जहाँ पर, जहाँ से हम बिलोंग करते हैं। तो गाइस ये हमारा फर्स्ट हाफ है इस चैप्टर का। I hope आप लोगों को चैप्टर समझ में आ रहा होगा। थोड़ा सा वापस वही है कि स्टोरी लाइन अब थोड़ा आगे पीछे चल रहा है। स्टोरी लाइन बहुत सिंपल चल रही है कि जो हमारी ऑथर है वो मिलने के लिए आती है, उसे एक एड्रेस दिया जाता है, उस एड्रेस पे जाती है, वहाँ पर वह बात करने की कोशिश करती है, बात नहीं हो पाती है, वह वापस, बात होती है नहीं होती है वो खैर सेकंड हाफ में पता पड़ेगा, मैं भी नहीं बोलूँगा। वापस जब जाने वाली होती है, वापस जा रही होती है, रास्ते में उसे अपनी माँ के साथ हुई हुई जितने भी वृत्तांत हैं, जो भी समय है, वो उसे याद आता है, कैसे उनका मिसेस डॉगलिंग से परिचय होता है, वो भी सारा का सारा उन्हें याद आता है। स्टेशन पहुंचने के बाद वो उन्हें देखती हैं और पुरानी यादें फिर से एक बार ताज़ा हो जाती हैं। उन वस्तुओं की क्या भावना है और उन वस्तुओं से संबंधित ऑथर की क्या भावना है उसके बारे में बताया जाता है कि पहली बात तो जब उसकी मॉम ने अलाउ किया कि आप सारा सामान ले जाओ, उसको कहीं ना कहीं वो बात अच्छी लगी नहीं। आप लोगों को शायद जान करके अच्छा लगेगा या ताज्जुब भी होगा, मेरे पास मेरी नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ की जो बुक्स हैं, जो कॉपीज़ हैं, काफ़ी संस्कृत से रिलेटेड जो कॉपीज़ हैं, वो आज भी मेरे पास बहुत संभाल के रखी हुई है। मैं एक संस्कृत स्कूल में पढ़ा हूँ, मेरी एजुकेशन जो है वो गवर्नमेंट संस्कृत स्कूल से ज़्यादा हुई है, तो मेरा जो मेजर सब्जेक्ट स्टार्टिंग में रहा था वो संस्कृत ही था नाइन्थ क्लास से। उसकी किताबें और उसकी कॉपीज़ जो हैं वो आज भी मैंने संभाल के रखी हुई है, अभी भी है मेरे पास। Nine to twelfth graduation, then B Ed and post graduation जो हैं उनकी सारी जो भी किताबें नोट्स वाली हैं, काम कुछ नहीं आती <laughs> कुछ भी काम नहीं आती, टू बी वेरी फ्रैंक। लेकिन मेरी जो अलमीरा है या मेरी जो लाइब्रेरी है वो 25 से 30 बार अपनी जगह बदल चुकी है पिछले 15 सालों में, लेकिन वो किताबें जो हैं वो हमेशा एक जगह से दूसरी जगह चलती रहती हैं, काम कभी नहीं आती, उन्हें खोला कभी नहीं जाता, उन्हें पढ़ा कभी नहीं जाता, लेकिन वो हैं। जब तक मैं हूं तब तक वो हैं और जब तक वो वहीं रहेंगी, मैं उन्हें कभी भी अपने आप से अलग नहीं करूंगा। तो that's the value of some things, कुछ चीज़ों की वो वैल्यू होती है। उसमें कई बार जब अलमारी जमा रहे होते हैं या मैं अपनी लाइब्रेरी जमा रहा होता हूँ तो कई बार उनको ऐसे खोल लेता हूँ और खोल करके कुछ दो चार पेज भी देखता हूँ तो उस पर कुछ अलग अलग मेमोरीज होती हैं कि कैसे टीचर हमें पढ़ाते थे, कैसे समझाते थे, कैसे सिद्धि करना सिखाते थे, कैसे क्या चीज़ें होती थी, साहित्य का रसास्वादन कैसे होता था। वो समय टेंथ क्लास का जब सबसे पहली बार मैंने अन्वय करना सीखा था, तो वो सारी की सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आज उनमें है जो मेरी हैप्पी मेमोरीज है मेरे बचपन की। मैं उन्हें कई बार समय समय पर मैं उन्हें देखता रहता हूँ। तो आप आप अगर मेरी इस बात से कनेक्ट कर पाएंगे तो शायद आप ऑथर से भी कनेक्ट कर पाएंगे कि क्यों वो चीज़ें बहुत ही उसके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि उसके जीवन का जो खुशनुमा समय था कहीं ना कहीं वो उसकी यादें दिलाती है, लेकिन उसके बाद में उन वस्तुओं से कुछ ऐसी कड़वी यादें जुड़ चुकी है कि अब वो उन वस्तुओं को वापस अपने जीवन में नहीं चाहती। ठीक है, तो ऐसा अगर आपके साथ कुछ हुआ है, आपका अगर किसी चीज़ से ऐसा आपका कोई एक्सपीरियंस रहा है जो पहले आपको बहुत ज़्यादा चाहिए थी लेकिन आज आप उसे अपने घर में नहीं चाहते, वस्तुएं, मनुष्यों के बारे में मत बताना भैया, घर वाले बाहर निकाल देंगे। <laughs> ऐसी वस्तुएं अगर कोई आपको लगती है तो प्लीज़ मेरे साथ Share कीजिए। Thank you very much and I hope आप लोगों को ये चैप्टर का फर्स्ट पार्ट समझ में आया होगा। सेकंड भी हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। Thank you very much. Till that take care of yourself. I will see you soon. Take care, bye bye.